Hello friends, welcome to study news. आज है 30 जून। एग्जाम से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं हम उन्हें यहाँ सॉल्व करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. पहला क्वेश्चन है, संस्कृति मंत्रालय ने 28 जून से 12 जुलाई 2020 तक कौन सा पर्व मनाने का फैसला किया है? ऑप्शंस हैं संकल्प पर्व, संस्कृत पर्व, योग पर्व और भूमि पर्व। तो अभी संस्कृत मंत्रालय ने 28 जून से 12 जुलाई 2020 तक संकल्प पर्व मनाने का फैसला किया है। तो इसमें ऑप्शन ए संकल्प पर्व सही है। इस पर्व में लोगों से पाँच पेड़ लगाने की सिफारिश की गई है, जो प्रधानमंत्री द्वारा चुने गए पेड़ हैं, जो हमारे देश के हर्बल विरासत का प्रतिनिधित्व करते हैं। इन पेड़ों में बरगद, आंवला, पीपल, अशोक और बेल के पेड़ हैं। अगर ये पौधे उपलब्ध नहीं हैं तो आप अपने पसंद के पौधे भी लगा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, केरल के किस मंत्री को यूनाइटेड नेशंस के द्वारा सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस हैं के के शैलजा, पिनराई विजयन, श्री पी थेलोथमैन और एम एम मणि। अभी हाल ही में केरल के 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 शैलजा को यूनाइटेड नेशंस के द्वारा सम्मानित किया गया है। तो इसमें ऑप्शन ए के के शैलजा सही है। के के शैलजा केरल राज्य की स्वास्थ्य मंत्री हैं। इन्हें अपने राज्य में कोविड नाइन्टीन से लड़ने के के प्रयासों के लिए सम्मानित किया गया है। कोविड नाइन्टीन प्रसारण में अंकुश लगाने के लिए केरल द्वारा अपनाई गई रणनीतियों पर संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस पर बोलने वाली ये देश की एकमात्र व्यक्ति थी। यूनाइटेड नेशंस की बात करें तो यूनाइटेड नेशंस की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई है और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क यूएसए में है। और इस समय यूनाइटेड नेशंस के महासचिव एंटोनियो गुटेरस हैं। तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व बैंक ने भारतीय राज्यों में शिक्षा के विकास के लिए कितने धन की परियोजना को मंजूरी दी है? ऑप्शंस हैं हज़ार मिलियन डॉलर्स, पाँच सौ मिलियन डॉलर्स, साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर्स और सात सौ मिलियन डॉलर्स। तो अभी हाल ही में विश्व बैंक ने भारत के छः राज्यों में सरकारी स्कूलों में शिक्षा के सुधार के लिए 500 मिलियन डॉलर की परियोजना की मंजूरी दी है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी 500 मिलियन डॉलर सही है। इन छह राज्यों में हिमाचल प्रदेश, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा और राजस्थान शामिल हैं। इस परियोजना का शीर्षक है strengthening teaching learning and result for state programme.
वर्ल्ड बैंक की बात करें तो वर्ल्ड बैंक की स्थापना जुलाई 1944 में हुई थी। इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी संयुक्त राज्य अमेरिका में है और इस समय वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट डेविड मालपास हैं। चौथा क्वेश्चन है, तीन जुलाई 2020 से वंदे भारत मिशन का कौन सा चरण शुरू होने वाला है? ऑप्शंस हैं सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ। तो तीन जुलाई 2020 से वंदे भारत मिशन का चौथा चरण शुरू होने वाला है। इस चरण में एयर इंडिया 170 उड़ानों का परिचालन करेगी, जिससे 17 देशों से भारतीय नागरिकों को वापस लाया जाएगा। ये केंद्र सरकार द्वारा शुरू किया गया दुनिया का सबसे बड़ा अल्टरनेशन प्रोग्राम है, जिसे वंदे भारत मिशन कहते हैं। अब तक इसमें 700 उड़ानों के द्वारा डेढ़ लाख से ज़्यादा भारतीयों को वापस लाया जा चुका है। पांचवा क्वेश्चन है, मी टू किताब के लेखक कौन हैं? ऑप्शंस हैं रीमा आहूजा, करण पुरी, अमीश त्रिपाठी, नासिरा शर्मा। करण पुरी मी टू किताब के लेखक हैं, तो इसमें ऑप्शन बी करण पुरी सही है। इसमें जो ऑप्शन सी है अमीश त्रिपाठी, इन्होंने हाल ही में लेजेंड ऑफ सुहेल देव लिखी थी। और जो ऑप्शन डी है नसीरा शर्मा, इनको 2019 के व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया था। ये सम्मान इन्हें कागज की नाव की रचना के लिए मिला था। और ऑप्शन ए रीमा आहूजा ने बुक लिखी थी Maharana Pratap the invisible warrior. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय एम्पायर को आईसीसी के एलिट पैनल में शामिल किया गया है? ऑप्शंस हैं सुब्रत दास, अनिल देशपांडे, रंजन मदुगले और नितिन मेनन। हाल ही में नितिन मेनन को आईसीसी के एलिट पैनल में शामिल किया गया है। इस समय आईसीसी के अध्यक्ष शशांक मनोहर हैं। आईसीसी का मुख्यालय दुबई में है और सीईओ मनु साहनी है। आईसीसी की स्थापना 15 जून 1909 को हुई थी। सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने किल कोरोना अभियान शुरू किया है? ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान और केरला। हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने किल कोरोना अभियान शुरू किया है। इस अभियान में डोर टू डोर सर्वे होगा, जिसमें पर डे लगभग बीस हज़ार लोगों की टेस्टिंग होगी। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं और गवर्नर लालजी टंडन हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में लाजर चकवेरा ने किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? ऑप्शंस हैं मलावी, नाइजीरिया, युगांडा और जाम्बिया।
हाल ही में लाजर चकवेरा ने मलावी के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। लाजर चकवेरा का पूरा नाम लाजर मैकार्थी चकवेरा है, जो मलावी कांग्रेस पार्टी से हैं। मलावी की राजधानी लिलोंगवे है और यहाँ पे मलावी क्वाचा मुद्रा यूज़ होती है। नाइन्थ क्वेश्चन है, हाल ही में माइकल मार्टिन किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? ऑप्शंस है आयरलैंड, चिले, वेस्ट इंडीज़ और साउथ अफ्रीका। हाल ही में माइकल मार्टिन आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री बने हैं। आयरलैंड की राजधानी डबलिन है और इस समय आयरलैंड के प्रेसिडेंट माइकल डी हिगिन्स हैं। आखिरी क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने गोधन न्याय योजना शुरू करने की घोषणा की है? ऑप्शंस है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश और केरल। हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने गोधन न्याय योजना शुरू करने की घोषणा की है। इस योजना के तहत पशुओं की संख्या में वृद्धि करना और पशुपालकों की आय में वृद्धि की योजना है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हैं और गवर्नर अनुसुईया उइके हैं। तो ये थे आज के important question. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.